राधे राधे, भगवान की कृपा से आप सब अच्छे होंगे। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि हमारे द्वारा जाने अनजाने में ऐसे कौन से कार्य हो जाते हैं जिससे कि घर में राहु का प्रभाव बढ़ जाता है और हमारे घर में क्लेश रहने लग जाते हैं और धन की हानि होती है। पहला जो हम कार्य करते हैं कि हम अपने घर के जूते चप्पलों को इधर उधर पटक के रह रखते हैं। ये सबसे बड़ा राहु का प्रभाव बढ़ने का कारण होता है। चप्पलों को कभी भी इधर उधर पटक के नहीं रखना चाहिए, उन्हें एक जगह शू रैक में सहेज कर रखना चाहिए। और जो कटे फटे हुए जूते हैं या टूट गए हैं, उन्हें घर से बाहर जितनी जल्दी हो सके कर देना चाहिए। ये बहुत ही नेगेटिविटी फैलाते हैं और घर में नकारात्मकता बढ़ती है। और जो हमारे कपड़े हैं जिन्हें हम नहीं पहनते या कट फट गए हैं या जल गए हैं, उन्हें किसी को दे देना चाहिए। नहीं तो ये जो हम घर में फिर गठड़ियाँ बांध के पुराने कपड़ों की रख देते हैं, ये भी राहु के प्रभाव को बढ़ाती हैं, क्योंकि इन, इनसे फिर घर में नेगेटिविटी उत्पन्न होती है, जो कि घर में क्लेश बढ़ाती है और धन की कमी होने लगती है। इसलिए कभी भी कटे फटे कपड़े घर में गठड़ियाँ बांध कर नहीं रखनी चाहिए, उन्हें किसी ज़रूरतमंद को दे देना चाहिए। और कभी भी हमें अपनी किचन में टूटे फूटे बर्तन नहीं रखने चाहिए। जैसे भी हमारी आर्थिक समर्थ्या है उसके अनुसार घर में नए बर्तन ही रखने चाहिए। जो भी टेढ़े मेढ़े बर्तन हो गए हैं या टूट गए हैं या हैंडल नहीं है उनके, उन्हें घर से बाहर कर देना चाहिए। इससे जो माँ लक्ष्मी है वो हमसे प्रसन्न नहीं होती, फिर घर में दरिद्रता आती है। और जितना हो सके हमें अपने घर के जो राशन के डिब्बे हैं वो भी अच्छे और सुंदर ही रखने चाहिए और जो बर्तन हैं किचन में वो भी साबुत ही रखने चाहिए। और जहाँ तक हो सके टूटे फूटे बर्तन कभी भी घर में नहीं रखने चाहिए। और हमें घर में जो अतिथि आते हैं अवश्य ही उनका आदर सत्कार करना चाहिए, वो चाहे किसी भी सदस्य के रिश्तेदार हों, सभी सदस्यों को मिलकर उनका आदर सत्कार करना चाहिए और उन्हें अच्छे से अच्छा भोजन बनाकर खिलाना चाहिए और उनकी पूरी आवभगत करनी चाहिए। जब घर से अतिथि निराश होकर निकलता है तो इससे माँ लक्ष्मी बहुत ही नाराज़ हो जाती हैं और फिर हमारे घर में दरिद्रता का प्रवेश होता है और राहु का प्रभाव भी बढ़ता है और घर में कलेश और गरीबी का आगमन होता है।
और हमें जितना हो सके अपने घर को साफ़ सुथरा रखना चाहिए। अगर तो हम कोई नई वस्तुएँ घर में सजावट की ला सकते हैं तो बहुत ही अच्छा है, नहीं तो अगर इतनी समर्थ्या नहीं है तो हमारी जो घर में वस्तुएँ हैं उन्हें ही धो साफ करके रखना चाहिए। इससे माँ लक्ष्मी बहुत ही प्रसन्न होती हैं। और अगर उन वस्तुओं पर गंदगी फैलती रहती है या मिट्टी चढ़ती रहती है तो ये राहु के प्रभाव को बढ़ाने का कारण बनती है। ये गंदगी भी फिर कलेश फैलाती है और घर में झगड़े होते हैं। और घर में रोज़ झाड़ू पोछा होना चाहिए। जहाँ पर रोज़ पोछा लगता है वहाँ पर लक्ष्मी का स्थिर निवास हो जाता है और वहाँ से फिर महालक्ष्मी कभी भी नहीं जाती और पीढ़ियों तक माँ लक्ष्मी का उस घर में निवास रहता है। इस तरह से ये कुछ बातें हैं जो कि हमें अपने घर में नहीं करनी चाहिए। इन बातों का ध्यान रखना चाहिए। अगर हम इन बातों का ध्यान रखेंगे तो राहु का प्रभाव घर में नहीं बढ़ेगा और घर में माँ लक्ष्मी का वास होगा और खुशियाँ आएंगी। जय माता दी।